Hello everyone, good morning all of you and welcome to the channel. हम लोगों ने अभी तक Class-6 का दो चैप्टर, Class-6 के दो चैप्टर हम लोगों ने कंप्लीट कर लिए हैं। चैप्टर नंबर 1, अ, जो कि सोलर सिस्टम के बारे में था और चैप्टर 2 लैटिट्यूड्स एंड लॉन्गिट्यूड्स, अ, इसका एमसीक्यू आप लोगों ने सॉल्व कर लिया है। आई होप आप लोगों ने ये कर लिया होगा, फिर भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है the value of the prime meridian is. Prime meridian का वैल्यू कितना होता है? 0 डिग्री, कल हम लोगों ने पढ़ा है। The frigid zone lies near the poles. Frigid zone जो है पोल्स के पास होता है क्योंकि वो बहुत ही ठंडा होता है। The total number of longitudes are, कितना होता है टोटल लॉन्गिट्यूड्स? 180 एक साइड से, 180 दूसरे साइड से, तो 360 होगा। नेक्स्ट है the Antarctic circle is located in. Antarctic circle किधर होता है? आर्कटिक सर्कल नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में होता है, अंटार्कटिक सर्कल सदर्न हेमिस्फेयर में। Clear? Grid is a network of, grid किस चीज़ के नेटवर्क को बोलते हैं? Parallels of latitudes and meridians of longitude. Clear? अब आते हैं फिल इन द ब्लैंक्स पे। The Tropic of Capricorn is located at, Tropic of Capricorn कहाँ होता है? तो साउदर्न हेमिस्फेयर में। The standard meridian of India is, बताइए आप लोग, ये बहुत ईजी है, 82.5 degree. The zero meridian is also known as prime meridian, ठीक है। The distance between the longitude decreases towards, distance जो है लॉन्गिट्यूड के बीच में कहाँ पे कम होता है? तो पोल्स की तरफ। हम लोग बताए थे कि पोल्स में इसका डिस्टेंस क्या होता है आपस में एक, एक दूसरे के बीच में कम होता जाता है, तो टुवर्ड्स पोल, पोल होगा। The Arctic Circle is located in the northern hemisphere. Clear? तो ये एमसीक्यू है, काफ़ी इजी था। ओके, सो आज का जो चैप्टर है वो भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है। एक, uh, चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मैं एक, uh, बात आप लोगों से शेयर करना चाहूँगी कि देखिए geography जो है, जिन लोगों का भी मेनली geography ऑप्शनल है इन सब में, जो भी आप लोग वीडियो देख रहे हैं, जिनका भी geography ऑप्शनल है, तो आगे जब आप एडवांस में चैप्टर पढ़िएगा, चैप्टर पढ़ेंगे तो बहुत सारा टर्म्स जो अभी आप 6-7 में पढ़ोगे वही सारा वहाँ पे यूज़ होता है, और वो सिलेबस ज़्यादा होता है, काफ़ी ज़्यादा होता है और काफ़ी कम टाइम में हम लोगों को कंप्लीट करना होता है। तो इसीलिए मेरा कहना है कि please once go through the NCERT। अगर आप नहीं करेंगे तो काफ़ी टर्म्स में दिक्कतें आएंगी और वहाँ पे सारे छोटा-छोटा टॉपिक्स को समझाना नहीं पॉसिबल हो पाता है क्योंकि वो टाइम परमिट नहीं करता है। तो अगर आप ये छोटा-छोटा बेसिक चीज़ अगर अभी से ही समझ जाते हैं, तो मान लीजिए आप इंटरव्यू फेस करते हैं कल के डेट में, तो वहाँ से कुछ भी क्वेश्चन आता है तो at least you will have the idea. अगर आप ऑप्शनल के लिए पढ़ के याद करके लिख भी देते हैं आंसर, फिर भी मेरा ये कहना है कि बेसिक नॉलेज आपको होना चाहिए, ठीक है। तो प्लीज़ अभी ये जो NCERT का सीरीज जो स्टार्ट हुआ है इसको प्लीज़ आप लोग ब्रेक नहीं कीजिए। ये जो बेसिक आइडिया है वो NCERT से ही मिलेगा। सो प्लीज़ ये सीरीज़ आप लोग प्लीज़ मिस नहीं कीजिए, इसको देखते रहिए। It is going to help you a lot. Okay, so are you ready for the third chapter? Okay, so, uh, let's start. आज का जो चैप्टर है is also very important, motions of the earth. मतलब अर्थ जो ये पूरा मतलब Class-6 में हम लोग, हम लोगों को अर्थ के बारे में ही पढ़ना है। तो इसमें हम लोग पढ़ेंगे motions of the earth, earth का कितना, अर्थ के कितने टाइप के मोशंस होते हैं वो सारा कुछ। तो बोल रहा है earth has two types of motions, पहला रोटेशन और दूसरा रिवोल्यूशन। ये आप लोग जानते होंगे बहुत लोग। रोटेशन किसको बोलते हैं? जब अर्थ अपने एक्सिस पे घूमता है, that is known as rotation, ठीक है, is the movement of the earth on its axis. Next है, अ, रिवोल्यूशन किसको बोलते हैं? The movement of the earth around the sun a fixed path और ऑर्बिट इज कॉल्ड रिवोल्यूशन। जैसे कि ये सन है, ठीक है, अर्थ का एक फिक्स्ड एक ऑर्बिट है, ये अर्थ है, इसका एक ऑर्बिट है जिसपे ये मूव कर रहा है सन के चारों तरफ, तो this is known as revolution. Clear है? और रोटेशन जो वो अपने पोजीशन पे घूम रहा है, this is known as rotation. Is it clear to everyone? Okay, next बोल रहा है the axis of the earth with the axis of the earth which is an imaginary line makes an angle of 66 and a half degree with its orbital plane. इसको हम लोग ये डायग्राम से पहले समझ लेते हैं, फिर यहाँ पे आते हैं। यहाँ पे ध्यान से देखिए, दिस इज अर्थ एंड, uh, पिछले क्लास में ही, मतलब पिछले चैप्टर में मैंने आप लोगों को बताया कि अर्थ जो है वो टिल्टेड होता है थोड़ा सा, मतलब ये एक एंगल से थोड़ा सा, मतलब सीधा नहीं होता है, थोड़ा टिल्टेड होता है, ठीक है। आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, this is equator, this is tropic of Cancer, this is tropic of Capricorn, और ये एक्सिस के अलोंग जो है वो अर्थ होता है, ठीक है। तो ये मान लीजिए कि ये प्लेन है, the plane on of earth orbit, तो ये एक्सिस जो है, ये अर्थ का जो एक्सिस है, ये कितना एंगल बनाता है प्लेन से, इसी को बोला जा रहा है कि 66 एंड हाफ डिग्री वो प्लेन जो है वो 66 एंड हाफ डिग्री जो है ये प्लेन जो है वो बना रहा है, ठीक है। जैसे कि ये देखिए, ये प्लेन है और ये एक्सिस है, तो 66 एंड हाफ डिग्री का एंगल यहाँ बना रहा है। और ये वर्टिकल लाइन अगर यहाँ से हम लोग ड्रॉ करते हैं तो ये एंगल कितना हो जाता है, 23 एंड हाफ डिग्री। इसीलिए बोला जाता है कि अर्थ जो है वो 23 एंड हाफ डिग्री टिल्टेड है। क्लियर? ओके, तो ये वाला कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। अब देखते हैं आगे। कह रहा है the axis of the earth which is an imaginary line makes an angle of 66 and half degree with its orbital plane. The plane formed by the orbit is known as the orbital plane.
ये जो ऑर्बिट जो प्लेन फॉर्म करता है that is known as orbital plane. The earth receives light from the sun, ठीक है। Due to the spherical shape of the earth, only half of it gets light from the sun at a time. मतलब वो स्फेरिक, स्फेरिकल शेप के कारण अर्थ का बस हाफ पार्ट ही जो है वो एक टाइम पे सनलाइट वहाँ पे आता है। The portion facing the sun experiences day, मतलब जो पोर्शन, जैसे कि अर्थ है, ठीक है, ये सन, तो जो पोर्शन, ये सन मैंने छोटा इसलिए, सन तो ऐसे बहुत बड़ा होता है अर्थ से, छोटा इसलिए बनाया क्योंकि दूर से हम लोग को छोटा दिखता है। तो जो पोर्शन सन फेसिंग है उसमें वो डे लाइट रहता है, मतलब डे टाइम रहता है, और जो पोर्शन सन, पोर्शन सन के अपोजिट है वहाँ पे क्या होता है, नाइट होता है। Clear? The circle, sorry, the circle that divides the day, कह रहा है the circle that divides the day from night on the globe is called circle of illumination. Illumination, sorry, circle of illumination किसको बोलते हैं? वो सर्कल जो डिवाइड करता है डे को नाइट से ग्लोब पे, उसको कहते हैं सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन। अभी देखिए इस डायग्राम में ये पोर्शन जो है सन का, अ, अर्थ का, ये वाला पोर्शन सन फेसिंग है, यहाँ पे सन है, तो ये और इधर वाला क्या है, सन के ऑपोजिट है, मतलब इधर नाइट होगा। तो ये एक लाइन जो है वो डिवाइड कर रहा है अर्थ को, ठीक है, लाइट ब्राइट पार्ट में और डार्क पार्ट में। तो this, this circle is known as circle of illumination. Clear? The circle does not coincide with the axis. और आप ये ध्यान से देखिएगा कि एक्सिस ये है, ये लाइन जो है सीधा है, ठीक है। The circle does not coincide with the axis as you see in the figure. The earth takes about 24 hours to complete one rotation. Earth को टोटल 24 घंटे लग जाते हैं एक रोटेशन कंप्लीट करने में। The period of rotation is known as the earth day. ये पीरियड ऑफ रोटेशन को क्या बोलते हैं? अर्थ डे बोलते हैं। दिस इज, यानी कि this is the daily motion of the earth. ये अर्थ का डेली का मोशन है, उसको डेली 24 आवर्स में एक बार रोटेट कर जाना है। क्लियर है? ओके, आगे बढ़ते हैं। ये काफ़ी इजी सा कॉन्सेप्ट है, ध्यान से आप सुनिएगा तो समझ में आ जाएगा। यहाँ पे एक डू यू नो में देखिए एक फैक्ट है, बोल रहा था ancient Indian astronomer Aryabhata had stated that the earth is round and rotate on its own axis. उन्होंने कहा था कि अर्थ राउंड है और अपने खुद के एक्सिस पे रोटेट करता है। क्लियर? अब देखिए आगे क्वेश्चन है कि what would happen if the earth did not rotate. अगर अर्थ रोटेट ही नहीं किया तो क्या होगा? आप लोग बताइए क्या होगा अगर अर्थ रोटेट नहीं करता, अर्थ अगर रुक जाए, अर्थ अगर रुक जाएगा, ये सन है मान लीजिए, तो एक पोर्शन में तो हमेशा लाइट आने लगेगा, एक पोर्शन में हमेशा अंधेरा रहेगा, एक पोर्शन में इतना ज़्यादा लाइट और हीट रिसीव करेगा कि ये पोर्शन का जो कंडीशन बहुत एक्सट्रीम हो जाएगा, वेदर बहुत एक्सट्रीम हो जाएगा और वो समर सीजन रहेगा, जल जाएगा। और दूसरा पोर्शन में लाइट ही नहीं है तो वो बिल्कुल फ्रीजिंग कोल्ड रहेगा वहाँ पे, तो वेदर क्या होगा, एक्सट्रीम हो जाएगा ऐसे कंडीशन में, लाइफ रुक जाएगा, लाइफ पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए अर्थ को रोटेट करना बहुत ही ज़रूरी है। आगे द सेकेंड, ये तो फर्स्ट मोशन आप लोगों ने देखा रोटेशन। सेकंड मोशन बोलते हैं किसको, रिवोल्यूशन को। The second motion of the earth around the sun in its orbit is called revolution. It takes 365 and one by four, मतलब three sixty five one by four days, एक साल में इतना टाइम लगता है, मतलब कि, सॉरी, सन के चारों तरफ घूमने में इतना दिन लगता है, ठीक है। We consider a year as consisting of 365 days. हम लोग 365 को एक साल मानते हैं और ये जो वन बाई फोर आप लोग देख रहे हो इसको इग्नोर करते हैं, वो आवर्स में 6 आवर्स होता है, उसको इग्नोर कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे पहले डायग्राम को थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं, फिर आगे देखेंगे। ये देखो आप लोग, सन है बीच में येलो कलर का, ये चीज़ ये सन है, और ये जो डिनोट किया गया that is अर्थ। यहाँ पे देखिए आप लोग, कह रहा है कि अर्थ जो है समर सॉल्स्टाइस 21 जून को होता है। आप लोगों को पता होगा कि इस दिन सबसे लंबा दिन होता है और रातें बिल्कुल छोटी होती हैं, मतलब रात जो है बहुत ही छोटी होती है और दिन सबसे लंबे होते हैं, ठीक है। तो इसको बोलते हैं समर सॉल्स्टाइस। 21 जून अभी आया, मतलब समर के टाइम में आप लोगों ने नोटिस किया होगा, इसे हम लोग योगा डे भी मनाते हैं। Summer in the northern hemisphere, तो हाँ इस टाइम में बोल रहा है कि नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में ही बस समर होता है, विंटर में मतलब सदर्न हेमिस्फेयर में क्या होता है, विंटर होता है। ये सब आगे देखेंगे। अब वहाँ से आगे बढ़ते हैं इधर, इक्विनॉक्स ट्वेंटी थर्ड सितंबर को इक्विनॉक्स होता है, मतलब, मतलब इक्विनॉक्स का मतलब है दिन और रात बराबर होता है, ठीक है। अब आगे देखते हैं, और इस टाइम मौसम बहुत ही प्लीजेंट होता है, ऑटम होता है, ना तो ज़्यादा गर्मी ना तो ठंडा। अब आते हैं सदर्न हेमिस्फेयर में 22 दिसंबर, इस टाइम में क्या होता है, नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में विंटर होता है। क्यों? क्योंकि सन नीचे आ जाता है, ठीक है, और साउदर्न हेमिस्फेयर में समर होता है। और ये चीज़ 22 दिसंबर को होता है। उस दिन आप देखिएगा कि दिन जो है बहुत छोटा होता है और रात लंबी होती है। फिर आगे आते हैं हम लोग ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को, फिर से वही इक्विनॉक्स, मतलब दिन और रात जो है वो बराबर होते हैं, ठीक है।
अब इसको हम लोग ध्यान से एक डायग्राम में समझते हैं, एक डायग्राम के थ्रू। देखिए यहाँ पे आप लोग, ये अर्थ है, ठीक, ये इक्वेटर है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है। सपोज ये सन है, ये सन है, ये कैंसर है और ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है। ये सन का काम ही होता है यहाँ से यहाँ तक मूव करना, मतलब कैंसर से लेकर के कैप्रिकॉर्न तक। तो अगर मान लीजिए सन जो है ये tropic of Capricorn, tropic of Cancer पे है, यहाँ पे ऊपर में, ठीक है, तो वो, वो दिन होता है 21 जून, ठीक, मतलब कि सबसे ज़्यादा गर्म दिन, I mean you can say सबसे लंबा दिन। 21 जून के बाद ये सन जो है वो नीचे है, मतलब नीचे आने लगता है। तो एक्चुअल में सन नीचे नहीं आता है, वो अर्थ रोटेट रिवॉल्व करके वैसे होता है। फिर जब सन का पोजीशन यहाँ पे इक्वेटर के पास आता है तो इक्विनॉक्स वाला टाइम होता है। फिर जब सन नीचे चला जाता है कैप्रिकॉर्न पे तो क्या होगा, सन नीचे आ गया तो साधारण हेमिस्फेयर में जितने भी कॉन्टिनेंट्स हैं वहाँ पे गर्मी होते हैं और नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में ठंडा हो जाता है। क्लियर? ठीक है, आगे देखते हैं। कह रहा है जो थ्री, ये जो सिक्स आवर्स जो सेव होता गया, six hours saved every year are added to make one day. ठीक है, हर साल मतलब चार साल में मान लीजिए कि अगर सिक्स आवर्स अगर हम लोग जमा एक्यूमुलेट होता जाएगा तो चार साल में सिक्स आवर कितना हो जाएगा, six into four equal to twenty four hours. तो ट्वेंटी फोर आवर्स का एक दिन होता है। तो वही बोल रहा है this surplus days added to the month of February में उसको ऐड कर दिया जाता है। दस एवरी फोर्थ ईयर, हर एक चार साल पे February is of twenty nine days instead of twenty eight days. ठीक है, वो ट्वेंटी नाइन डे का होता है फेब्रुअरी, और उस दिन जो है टोटल एक साल में थ्री सिक्सटी सिक्स डे होता है, that is known as leap year, उसको लीप ईयर बोलते हैं। <clears throat> कह रहा find out when will be the next leap year be. आज इस अभी 2022 चल रहा है, क्लियर, ये लीप ईयर नहीं है। नेक्स्ट ईयर 2023 वो भी लीप ईयर नहीं है, लेकिन 2024 जो है वो लीप ईयर होगा। ठीक है, आगे देखते हैं। बोला from the figure 3.3 it is clear that the earth is growing around the sun and elliptical orbit. Elliptical orbit देखिए आप लोग यहाँ पे, ये जो ऑर्बिट है ये सर्क्यूलर तो नहीं दिख रहा है आप लोगों को, ये एलिप्टिकल है, ये एलिप्स होता है इस तरह का फिगर, तो ये एलिप्टिकल, अ, ऑर्बिट में मूव करता है। Notice that throughout its orbit The earth is inclined in the same direction. बोला थ्रू आउट ऑर्बिट अर्थ एक ही डायरेक्शन में इंक्लाइंड है। A year is usually divided into summer, winter, spring and autumn season. Seasons change due to the change in the position of the earth around the sun. और ये सीजन कैसे बदलते हैं? ये अर्थ के पोजीशन के कारण, जैसे जैसे वो घूमता है उसका पोजीशन बदलता जाता है सन के पर्सपेक्ट में, इसलिए सीजन भी जो है वो चेंज होता रहता है। ये जो, अ, एक्टिविटी है उसको आप लोग एक बार करके देखिएगा। हम लोग आगे देखते हैं। Can I look at the figure 3.3, you will see that the 21st June the northern hemisphere is tilted towards the sun. ठीक है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर सन की तरफ टिल्टेड होता है। The rays of the sun fall directly on the Tropic of Cancer, ये मैंने बताया अभी, वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे गिरता है। These areas receives more heat, वहाँ पे हीट ज़्यादा होगा। The areas near the pole, pole के पास वाला एरिया वो कम हीट जाता है, ठीक है, क्योंकि रे सन का रे वहाँ पे स्लैंटिंग होता है। The north pole is inclined towards the sun and the place beyond the Arctic circle experience continuous day light. बोल रहा है जो नॉर्थ पोल है वो इंक्लाइंड रहता है सन की तरफ थोड़ा, ठीक है, सन की तरफ इंक्लाइंड रहेगा क्योंकि अर्थ का पोजीशन ऐसे है ना, तो सन की तरफ थोड़ा इंक्लाइंड रहता है, ठीक है, तो इसलिए वो रे उसको हमेशा मिलता जाएगा। The North Pole is inclined toward the, uh, sun and the places beyond the Arctic Circle experience continuous daylight for about 6 months. 6 महीना तक continuous daylight होता है वहाँ पे। Since a large portion of the northern hemisphere is getting light from the sun, it is summer in the regions north of the equator. तो इक्वेटर के नॉर्थ वाले रीजन में समर होता है और longest day and the shortest night जो है वो 21 जून को होता है। क्लियर? एट दिस टाइम बोल रहा है इस टाइम पे क्या होता है, in the southern hemisphere all this conditions are reversed. It is winter, वहाँ पे सन है नहीं और वो सन से थोड़ा दूर है क्योंकि अर्थ आपका इस तरीके से है, टिल्टेड है। तो ये एरिया आप ध्यान से देखिए, ये एरिया थोड़ा झुका हुआ है सन की तरफ, ठीक है, तो इस एरिया में लाइट पड़ेगा, लेकिन वही इस एरिया में नहीं होगा, रिवर्स होगा कंडीशन, और वहाँ पे ठंडा होता है, it is winter season there. The nights are longer, वहाँ नाइट लॉन्ग होते हैं then the days. The position of the earth is called the summer solstice. और उस टाइम में ये जो नॉर्दर्न हेमिस्फेयर है उसमें ये पोजीशन, मतलब ये उसको क्या बोलते हैं, समर सॉल्स्टाइस। अब आते हैं next, on twenty second December the Tropic of Capricorn receives direct rays of the sun. इस टाइम में बोल रहा है कि ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न जो है उसको वही सेम कंडीशन जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के साथ हुआ था, तो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न रिसीव करता है ज़्यादा लाइट, ठीक है, एज द साउथ पोल, क्योंकि यहाँ पे साउथ पोल टिल्टेड है सन की तरफ। As the sun rays fall vertically at the Tropic of Capricorn, A large portion of the southern hemisphere gets light, वहाँ पे लाइट ज़्यादा जाएगा। Therefore it is summer in the southern hemisphere with longer days and shorter nights. तो जिस टाइम में हम लोग के यहाँ ठंडा होता है उस टाइम में southern hemisphere Australia southern hemisphere में आता है, तो वहाँ पे दिन लंबे होते हैं, रातें छोटी होती है, गर्मी का टाइम होता है। तो आप लोग इससे ये, अ, फाइंड आउट कर सकते हो कि क्रिसमस हम लोगों के यहाँ हम लोग विंटर में सेलिब्रेट करते हैं, बट वही ऑस्ट्रेलिया में क्रिसमस के टाइम में क्या होता है, समर, मतलब गर्मी में क्रिसमस होता है वहाँ पे। The reverse happens in the northern hemisphere में रिवर्स होता है और उस the position of the earth, और उस टाइम में अर्थ के पोजिशन को हम लोग क्या बोलते हैं, विंटर सॉल्स्टाइस। हाँ, यहाँ देखिए, do you know that the Christmas is celebrated in Australia in the summer season? Clear? अब देखिए आगे कि around twenty first March and September twenty three direct rays of sun fall on the equator. क्योंकि अर्थ सन जो है वो इक्वेटर के पास होता है, तो इक्वेटर पे जाके फॉल करता है उसका direct rays. At this position neither of the pole is tilted toward the sun. कोई पोल जो है सन की तरफ टिल्टेड नहीं होता है। So the whole earth experience equal days and equal nights. पूरा का पूरा अर्थ को इक्वल डे और इक्वल नाइट मिलता है। इक्वल क्योंकि वो लाइट मिल रहा है इसीलिए। This is called an equinox, इसीलिए इसको इक्विनॉक्स कहते हैं। On twenty third September it is autumn season in the northern hemisphere and spring season in the southern hemisphere. ठीक है, नॉर्दर्न में हम लोगों के यहाँ ऑटम होता है, साउदर्न में स्प्रिंग होता है। और वही ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को हम लोगों के यहाँ स्प्रिंग होता है नॉर्दर्न में, और साउदर्न में क्या होता है, ऑटम होता है। Thus you find that these are the days and night and changes in the seasons because of the rotation and revolution. तो ये चेंज ऑफ सीजन जो है वो रोटेशन और रिवोल्यूशन के कारण ही हो रहा है। तो इससे you can easily find out कि रोटेशन और रिवोल्यूशन कितना इम्पोर्टेंट है। यहाँ पे एक बार फिर से डायग्राम देख लो आप लोग। यहाँ पे देखिए कि, अ, जैसे कि समर सॉल्स्टाइस जब है, मतलब जब ये है विंड, अ, समर टाइम है 21 जून को, आप देखिए आपको दिख रहा होगा कि ये जो नॉर्दर्न साइड है वो टिल्टेड है सन की तरफ ना, झुका हुआ है थोड़ा सा। और वहीं आप इधर देखिए विंटर सॉल्स्टाइस में आपको ये ऊपर वाला साइड दूर दिखेगा, सन से दूर है, लेकिन ये वाला साइड सन के नज़दीक है, इसीलिए यहाँ पे समर होता है। क्लियर? और वही अगर इस वाले पार्ट में आए तो दोनों इक्वल होता है यहाँ पे, ठीक है, इसलिए यहाँ पे इक्वल लाइट रिसीव करता है और इसीलिए डे एंड नाइट जो है वो इक्वल होता है। I hope it is clear to everyone. ये चैप्टर काफ़ी छोटा भी था और ईजी भी है, लेकिन हाँ काफ़ी कॉन्सेप्चुअल था। मैं बता रही हूँ कि बहुत सारे लोग, लोगों को छोटा-छोटा चीज़ में भी डाउट रहता है और ये डाउट ईजिली मतलब सॉल्व हो सकता है NCERT अगर आप इसको अच्छे से पढ़ लो, कवर कर लो, तो एक बेसिक काफ़ी अच्छा नॉलेज आपके पास हो जाएगा। आपको ज़्यादा एडवांस बुक भी पढ़ने का जरूरत नहीं होगी क्योंकि सारे कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर रहेंगे।
हम लोग एक क्वेश्चन देख लेते हैं क्योंकि आज तुरंत ही ये वीडियो कंप्लीट हो गया तो हम लोग आज ही क्वेश्चन कर सकते हैं। सो, देखिए आप लोग, the movement of the earth around the sun, sun के चारों तरफ का जो अर्थ का मूवमेंट है वो क्या कहलाता है? Obviously revolution. Direct rays of the sun fall on the equator, equator पे सन का रे डायरेक्टली फॉल करता है किस दिन? 21 जून को तो नहीं करेगा क्योंकि वो कैंसर पे करता है। 22 दिसंबर को कैप्रिकॉर्न पे, तो ये आंसर क्या होगा? 21 मार्च या फिर 23 सितंबर। नेक्स्ट है Christmas is celebrated in summer in, summer में क्रिसमस जो है वो कहाँ सेलिब्रेट होता है? तो ऑस्ट्रेलिया में। नेक्स्ट है cycle of seasons is cause due to, season का साइकिल किसके कारण होता है? तो रिवोल्यूशन के कारण, और रोटेशन के कारण डे एंड नाइट होता है। क्लियर? अब देखते हैं फिल इन द ब्लैंक्स। बोला लीप ईयर हैज, लीप ईयर में कितना दिन होता है? 366। The daily motion of the earth is क्या कहलाएगा? रोटेशन। ठीक है, rotation. The earth travels around the sun in, किस ऑर्बिट में अर्थ जो ये ट्रैवल करता है? तो इलिप्टिकल। ठीक है। The sun rays fall vertically on the tropic of, vertically किस पे गिरता है 21 जून को? तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। ठीक है। Days are shorter during, days short कब होते हैं? ड्यूरिंग विंटर सीजन, मतलब विंटर में दिन जो है वो छोटा होता है और रातें जो है वो लंबी होती है। क्लियर है? ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया है। ये चैप्टर भी काफ़ी इजी था। नेक्स्ट डे हम लोग चैप्टर नंबर 4 करेंगे। तब तक इसको आप लोग आज अच्छे से पढ़ लो। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो जिसका नोट्स बना लीजिए आप लोग। ठीक है, इसी के साथ हम लोग वीडियो एंड करते हैं। बट हाँ, एंड करने से पहले मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगी कि जिनका भी geography ऑप्शनल है और अगर आप बीपीएससी का प्रिपरेशन कर रहे हो, पीजीटी का कर रहे हो, चाहे कोई अदर एग्जाम के लिए कर रहे हो, तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया है उससे प्लीज़ आप लोग चैनल की तरफ जाएं, जिसमें geography ऑप्शनल का मैंने डिटेल में वीडियोज़ डाला हुआ है और आगे डालना भी है, और उसको आप लोग सब्सक्राइब करो। The channel will help you a lot. ठीक है, तो फिर इसी के साथ हम लोग आज का वीडियो एंड करते हैं। My wishes and blessings for you all. Thank you, thank you very much.